हम इंसानों के पास दो अमेजिंग गिफ्ट्स होते हैं। पहला Rational thinking, दूसरा इंट्यूटिव थिंकिंग। माइंड के थ्रू हम एनालिटिकल थिंकिंग कर सकते हैं। ये एक बहुत ही पावरफुल एंड यूजफुल टूल होता है। जब भी हम लाइफ की सिचुएशन पर आधारित किसी भी तरह के कोई फैक्ट्स या क्लियर अंडरस्टैंडिंग के साथ कोई डिसीजन लेते हैं या कोई प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं, उसे ही Rational thinking कहा जाता है। लेकिन वही माइंड को जहाँ अनजान चीज़ें फेस करनी पड़ती है, वहाँ हमारा Rational mind let go नहीं कर पाता, बल्कि तर्क वितर्क देने लगता है। माना आपको किसी ने कुछ बुरा बोल दिया, अब आप उसे let go करने की जगह खुद को साबित करने में लग जाते हो कि आप अच्छे हो एंड आप में कोई कमी नहीं है। Rational thinking हमें इजी लगती है क्योंकि वहाँ सब प्रिडिक्ट किया जा सकता है, वहाँ पर गारंटी होती है, हम उसे ट्रस्ट कर सकते हैं। वहीं इंट्यूटिव थिंकिंग थोड़ी डरावनी एंड कंफ्यूजिंग हो सकती है क्योंकि वहाँ से आने वाले रिजल्ट्स हमें मालूम नहीं होते। जैसे आप कहीं जा रहे हो और आप रास्ता भूल गए, तो अब दो रास्तों के बीच चूज करने में आपको डर लगेगा क्योंकि आपको नहीं मालूम आप कहाँ पहुँच जाओ। फिर भी अगर हमारी गट फीलिंग कहती है कि इस रास्ते से जाएंगे तो शायद हम अपने डेस्टिनेशन पर पहुंच जाएं, और आप अपने दिल की सुनते हो और सही जगह पहुंच जाते हो। हम Rational thinking के साथ कंफर्टेबल फील करते हैं और उसी के साथ प्रॉब्लम सॉल्व करने लग जाते हैं, और इसलिए कई बार हम ओवर थिंकिंग करने लगते हैं, टेंशन और स्ट्रेस आ जाता है, लेकिन सही मायने में वहाँ हमारा intuition काम आता है। और इसी तरह हर जगह intuition काम नहीं आता, हमें प्रैक्टिकली चीज़ों को देखकर चलना पड़ता है। हम इन दोनों के डिफरेंस को कैसे समझें? देखो, Rational thinking तब काम आती है जब आपके पास किसी सिचुएशन से रिलेटेड सारे फैक्ट्स या फिगर सामने हो। वहीं इंट्यूटिव थिंकिंग में आपको एक ट्रस्ट करना पड़ता है क्योंकि हमेशा Rational mind साथ नहीं देता। Without trust that inner feeling we lack faith in ourselves, और इस सेल्फ डिस्ट्रस्ट की वजह से हम कोई होने वाली अच्छी अपॉर्चुनिटी को मिस कर देते हैं। Intuition एक इनविजिबल ब्रिज होता है हमारे कॉन्शियस एंड अनकॉन्शियस माइंड्स के बीच। इसमें ऐसी इन्फॉर्मेशन छुपी होती है जो हमें मालूम नहीं होती, लेकिन बेहतरीन तरह से काम करती है। इसी कारण से जो इंट्यूटिव नेचर के लोग होते हैं वो बिना रीजन एंड लॉजिक लगाए लाइफ में आने वाली सारी प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। वर्ल्ड के ग्रेटेस्ट साइंटिस्ट एंड थिंकर्स में से एक अल्बर्ट आइंस्टीन ने एक बार कहा था कि जब इंसान अपने राइट एंड लेफ्ट ब्रेन दोनों का यूज करते हैं तब वो इंट्यूटिव एंड क्रिएटिव के साथ साथ लॉजिकल एंड एनालिटिकल भी होते हैं, एंड उस वक्त उनका ब्रेन पूरी तरह काम करता है और इससे लाइफ के एक्चुअल मीनिंग का पता चलता है। उनका कहना था कि लाइफ में सिर्फ दिमाग से ही काम नहीं लेना चाहिए बल्कि दिल से भी लेना चाहिए, जबकि ये स्टेटमेंट एक सबसे बड़े लॉजिकल माइंड के द्वारा बोला गया। क्या आप जानते हो दोस्तों, आइंस्टीन के मरने के आठ घंटे बाद में उनके ब्रेन को निकाला गया और लंबे समय तक उनके ब्रेन पर रिसर्च की गई और ये पाया गया कि उनके पास एक ब्रिलियंट Intuitive mind भी था। आइंस्टीन का माइंड नॉर्मल लोगों से अलग था क्योंकि लेफ्ट और राइट ब्रेन दोनों में एक परफेक्ट बैलेंस पाया गया। वो लॉजिक के साथ intuition भी यूज करते थे और यही कारण था उनके इतने अच्छे स्तर पे काम करके सक्सेस पाने का। ऐसा नहीं है कि हमारे अंदर इंट्यूटिव थिंकिंग की पावर्स नहीं होती, हम चाहे तो इसकी पावर को ट्रेन करके बढ़ा सकते हैं। So we will discuss seven ways highly intuitive people do differently.
नंबर वन, इंट्रोस्पेक्शन। जो इंट्यूटिव नेचर के लोग होते हैं वो बहुत सेल्फ अवेयर होते हैं खुद की फीलिंग्स एंड थॉट्स को लेकर। वो जानने की कोशिश करते हैं कि उनकी बॉडी कैसा फील कर रही है और उसी अकॉर्डिंग वो लोग अपने intuition का यूज़ करते हैं खुद को हील करने के लिए और हेल्दी फील करवाने के लिए, जिससे ये लोग लाइफ में हर प्रॉब्लम का सामना अच्छे से कर पाते हैं। ये अपने पास्ट एक्सपीरियंस के बेस पर अपनी करंट सिचुएशन को अच्छे से समझ लेते हैं और उसी मुताबिक काम करते हैं। वो अपनी फीलिंग्स एक्सप्रेस करना बखूबी जानते हैं और अपनी फीलिंग्स पर ट्रस्ट करते हैं, इसलिए उनका इंट्यूटिव नेचर समझ लेता है कि उन्हें लाइफ में आगे क्या करना है। Number two, solitude. Highly intuitive लोग अकेले रहना पसंद करते हैं, जिससे वो रिचार्ज हो जाते हैं, जिसे दूसरे क्या कहते हैं उससे वो ज़रा भी प्रभावित नहीं होते। वो लाइफ में ब्रेक्स लेना पसंद करते हैं ताकि साइलेंस में बैठ के चीज़ों पे गहन कर सकें और हर सिचुएशन में बेहतर परफॉर्म कर पाएँ। इसी तरह से उनकी intuition को एक स्पेस मिल जाती है जिसमें उन्हें हेल्प मिलती है उनकी इनर वॉइस सुनने में। Number three, authentic. Intuitive nature वाले लोग खुद को ज़मीन पे रखना जानते हैं। इसका मतलब है कि वो खुद की ऑथेंटिक सेल्फ को पहला दर्जा देते हैं। वो कभी भी झूठा चेहरा लिए नहीं घूमते। इससे वो उनकी वांट्स एंड नीड के प्रति सेल्फ अवेयर होते हैं। इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि उन्हें क्या करना चाहिए, बल्कि किस चीज़ की कितनी वैल्यू है उन्हें इससे फ़र्क पड़ता है। इस पर्सपेक्टिव के साथ उनका इंट्यूटिव नेचर उन्हें हेल्प करता है हर सिचुएशन को सही तरह से डील करने में। Number four, empaths. Highly intuitive वाले लोगों को बहुत बार एम्पैथ्स बोला जाता है। एम्पैथेटिक का मतलब होता है कि वो लोग आसानी से समझ जाते हैं कि दूसरा इंसान क्या फील करता है और इस कारण से वो सेल्फलेसली दूसरों की हेल्प करना जानते हैं। इन लोगों पर आप आंख बंद करके भरोसा कर सकते हो क्योंकि मुसीबत के टाइम ये आपका हमेशा साथ निभाते हैं, क्योंकि वो खुद को दूसरों की जगह रखकर देखते हैं, इसलिए दूसरों की दुख तकलीफ को वो अच्छे से समझ सकते हैं। इंट्यूटिव पर्सन जानते हैं कि दूसरों को कैसे खुश किया जा सकता है और वो उन्हें खुश करने के लिए कुछ भी कर सकते हैं। उनके इंट्यूशंस उन्हें बता देते हैं कि सामने वाला क्या फील कर रहा है उनकी बॉडी लैंग्वेज देखकर या कोई हिंट जो नॉर्मल लोग नोटिस नहीं कर पाते। वो समझ जाते हैं कि कौन बाहर से खुश है और कौन नाटक कर रहा है और अंदर से दुखी है। Number five, exploration. Highly intuitive लोग एक्सपीरियंसेस के भूखे होते हैं। उन्हें एक्सप्लोर करना अच्छा लगता है, जिससे कि वो लाइफ के हर एस्पेक्ट को अलग और बेहतर नज़रिए से देखते हैं। जितनी नई चीज़ लाइफ में एक्सप्लोर करते हैं हमारी नॉलेज डीप होती जाती है और इस कारण सेल्फ डिस्कवरी और एक्सप्लोरेशन से हमारे इंट्यूशंस और परफेक्टली काम करते हैं। Number six, creativity. Highly intuitive people बहुत क्रिएटिव नेचर के होते हैं। वो इनके intuition पे भरोसा करके किसी भी काम को सफल बनाना अच्छे से जानते हैं। वो ऐसी चीज़ों का सॉल्यूशन निकालना जानते हैं जो बहुत टफ होती है, कंफ्यूजिंग और अनसर्टेन होती है। क्रिएटिव होने के कारण वो नए आइडियाज़ के साथ खुद को अच्छे से प्रेजेंट करना जानते हैं।
Number seven, mindfulness. Intuition हमेशा प्रेजेंट मोमेंट से आता है। Intuition एक सडन अनएक्सपेक्टेड फीलिंग या सेंसिंग होती है किसी भी चीज़ के लिए, जो कि हमेशा तुरंत आती है और इसमें लॉजिक लगाने का कोई सेंस नहीं बनता, क्योंकि लॉजिकल या Rational mind हमेशा पास्ट या फ्यूचर से रिलेटेड होता है, बल्कि intuition हमें समय नहीं देती डिसाइड करने के लिए, वो बस काम करवा देती है। इसलिए हाईली इंट्यूटिव लोग प्रेजेंट में रहना जानते हैं, उन्हें मालूम होता है कब रुकना है और कब आगे बढ़ना है। माइंडफुलनेस उन्हें हेल्प करती है किसी भी चीज़ के लिए एक्शन लेने में, ना कि चूज करने में। वो जानते हैं कि उनकी इंसाइट्स कभी कभार मेडिटेशन के रूप में उनके सामने आती है। तो ये थे कुछ टिप्स कि हाईली इंट्यूटिव पर्सन किस तरह से काम करते हैं नॉर्मल लोगों के कंपैरिजन में और उनमें ऐसा क्या खास होता है जो खास बात आप भी अपने अंदर डेवलप कर सकते हो। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो एक कमेंट और लाइक ज़रूर करना। ऐसी और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। Thanks for watching, stay blessed and remember it's all about just mindset.